अस्सलामुअलैकुम। आज हम गनोला बार जो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होता है वो बनाएँगे। यहाँ हमने कुछ ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं। आपके पास जो अवेलेबल हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। ये तरबूज के बीज हैं, काजू है हमारे पास, अखरोट, बादाम, पिस्ता, खजूर और मनुक। ये सब दो क, दो कप है हमारे पास ड्राई फ्रूट्स। सब मिलाकर दो दो कप है। और ये एक कप खजूर है, चोको चिप्स है और टूटी फ्रूटी है जो होममेड है। खजूर का हमको पेस्ट बना लेना है। और ये पम्पकिन सीड्स हैं हमारे पास। सबसे पहले एक पैन में हम एक कप ओट्स को रोस्ट कर लेंगे हम अच्छी तरह से। धीमी आंच पर करना है सात से आठ मिनट के लिए। जब ये रोस्ट हो जाए तो इसके को एक बाउल में निकाल लें और फिर जो हमारे ड्राई फ्रूट्स हैं उसको हल्का हल्का कट कर लें और इसको भी थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। इसको चार से पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पर रोस्ट करना है हमको। ये देखिए हमारे ये रोस्ट हो चुके हैं और अब इसको हम जो ओट्स थे उसमें डाल देंगे। और मनुक और खजूर को हम कट कर लेंगे, वो भी इसमें डाल देंगे। और ये जो चोको चिप्स है और टूटी फ्रूटी है वो भी इसमें डाल देंगे। आप इन दोनों को स्किप भी कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। और खजूर का हमने पेस्ट बना लिया है, वो इसमें डाल देंगे हम। और दो चम्मच इसमें शहद डाल देंगे और इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे हम। ये देखिए मिक्स हो चुका है। और एक हमने टिन ले लिया है, इसको हमने ऑयल से ग्रीस कर लिया है। और जो हमारा मिक्सचर है वो इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से इसको प्रेस कर लेंगे एक चम्मच की मदद से। और 10 से 15 मिनट इसको फ्रीज़ में रख देंगे ताकि ये सेट हो जाए। सेट होने के बाद इसको हल्का हल्का कट कर लें और बस ये रेडी है। अल्लाह हाफिज़।